Hello friends, welcome to crazy GK trick. Daily current affair session में आज हम बात करेंगे 16 दिसंबर 2021 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के बारे में। देखिए फ्रेंड्स, ये जो करंट अफेयर है ये भारत के सभी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। हम कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा आपको जानकारी देने का प्रयास करेंगे। यदि आपको उसका पीडीएफ प्राप्त करना है तो आप हमारी टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन करके पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखिए, लास्ट में मैं आपसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी करूंगा, तो पूरे सेशन को बहुत ध्यान से सुनिएगा। चलिए, पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहा, रामानुजन पुरस्कार 2021 से हाल ही में किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए ये कौन है, इनका नाम है नीना गुप्ता। देखिए फ्रेंड्स, किस कार्य के लिए इन्हें सम्मानित किया गया है? तो एफाइन बीजी ज्यामिति और कम्यूटेटिव बीजगणित में उत्कृष्ट कार्य के लिए इन्हें सम्मानित किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, रामानुजन पुरस्कार प्राप्त करने वाली ये तीसरी महिला है। दोस्तों, यह अवार्ड किसके द्वारा दिया जाता है आप सोच रहे होंगे, तो यह अवार्ड भारत सरकार के department of science and technology और इंटरनेशनल मैथमेटिकल यूनियन की तरफ से संयुक्त रूप से दिया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, ये पहली बार कब दिया गया था? तो 2005 में इसकी शुरुआत हो गई थी। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, वर्तमान में नीना गुप्ता भारतीय सांख्यिकी संस्थान आईएसआई जिसे हम कहते हैं, वहां पर कोलकाता में गणित की प्रोफेसर है। देखिए फ्रेंड्स, आइए मैं आपको श्रीनिवास रामानुजन जी के बारे में इंपॉर्टेंट जानकारी दे देता हूं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो है भारत के महान गणितज्ञ मैथमेटिशियन है। देखिए इनका जन्म कहाँ पे हुआ है? तो तमिलनाडु के इरोड नामक गांव में हुआ है। कब हुआ है? 22 दिसंबर अठारह सौ सतासी में। देखिए इन्होंने खुद से गणित को सीखा और गणित के अड़तीस सौ चौंतीस प्रमेयों का संकलन किया है। देखिए मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, 2012 में भारत सरकार ने इनके जन्म दिवस के अवसर पर 22 दिसंबर को नेशनल मैथमेटिक्स डे मनाने की घोषणा कर दी है। देखिए एक दुखद बात यह है कि रामानुजन की मात्र 33 वर्ष की आयु में 26 अप्रैल 1920 को डेथ हो गई थी। दोस्तों यहाँ पे पुरस्कारों की बात आ रही है, तो आइए मैं आपको 2021 के महत्वपूर्ण पुरस्कारों के बारे में बता देता हूँ। तो देखिए सबसे पहले बात करेंगे हम मिस यूनिवर्स 2021। तो हाल ही में मैंने आपको कल ही पढ़ाया था, हरनाज संधू जी को मिस यूनिवर्स का अवार्ड मिला है। नेक्स्ट है बैलन डी और पुरस्कार। तो देखिए लियोनेल मेसी को ये पुरस्कार मिला है, ठीक है, फुटबॉल में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट है इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2021, तो प्रथम एनजीओ को ये पुरस्कार मिला है।
लास्ट में बात करेंगे दादा साहेब फाल्के पुरस्कार, तो हाल ही में किसको मिला है? रजनीकांत जी को ये पुरस्कार मिला है। देखिए फ्रेंड्स, अगला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा नवंबर 2021 का ICC player of the month male category का अवार्ड किसे दिया गया है? तो हाल ही में किसे दिया गया है? डेविड वार्नर को दिया गया है। देखिए डेविड वार्नर किस देश के खिलाड़ी हैं? तो ये ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेट प्लेयर हैं और इन्हें आईसीसी ने नवंबर महीने का श्रेष्ठ खिलाड़ी चुना है। देखिए दोस्तों, डेविड वार्नर की बात कर लें तो इन्होंने अपनी शानदार बल्लेबाजी की बदौलत ऑस्ट्रेलिया को पिछले महीने ही पहली बार टी ट्वेंटी विश्व कप जिताया था और यह प्लेयर ऑफ द सीरीज चुने गए थे। देखिए दोस्तों, टी ट्वेंटी हाल ही में कहाँ पे हुआ था विश्व कप? तो ये हुआ था यूनाइटेड अरब एमिरेट्स यूएई में हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा। दोस्तों महिला वर्ग में किसे अवार्ड दिया गया है? तो वेस्ट इंडीज की ऑलराउंडर है, इनका क्या नाम है? हीली मैथ्यूज। देखिए फ्रेंड्स, इन्हें हाल ही में महिला श्रेणी में बेस्ट ऑलराउंडर का पुरस्कार मिला है, best player of the month का पुरस्कार मिला है। दोस्तों मैं आपको लिस्ट बताने वाला हूं जनवरी से लेके अब तक जितने भी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं जिन्हें player of the month award मिला है। देखिए सबसे पहले मैं बात करता हूं मेंस कैटेगरी में, तो ये पूरी लिस्ट है। सबसे पहले शुरुआत ऋषभ पंत ने की थी भारत की तरफ से, जनवरी महीने में इन्हें प्लेयर ऑफ द मंथ घोषित किया गया था। रविचंद्रन अश्विन फरवरी माह के प्लेयर ऑफ द मंथ थे। भुवनेश्वर कुमार मार्च माह के प्लेयर ऑफ द मंथ थे। बाबर आजम अप्रैल माह के प्लेयर ऑफ द मंथ थे, पाकिस्तान के खिलाड़ी हैं। देखिए अक्टूबर महीने के आसिफ अली थे। दोस्तों ये पूरी लिस्ट है, इसको ध्यान से पढ़िएगा और ध्यान से समझ लीजिएगा, ठीक है। Next ICC women's player of the month को देख लेते हैं। तो सबसे पहले बात कर लें शबनीम इस्माइल, जनवरी माह की best player of the month चुनी गई थी वीमेंस कैटेगरी में। यहीं पे बात कर लें टैमी बियमोंट, तो ये फरवरी माह की best player of the month चुनी गई थी। हाल ही में अक्टूबर महीने में लारा डेलानी को best player of the month female category में यह पुरस्कार मिला है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आईसीसी की बात आई है तो आइए इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के बारे में सभी इंपॉर्टेंट जानकारी को जान लेते हैं। तो देखिए, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद विश्व भर में क्रिकेट की प्रतियोगिताओं का आयोजन कराता है और इसका नियंत्रण करता है। इसकी स्थापना 1909 में हुई थी, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और दक्षिण अफ्रीका के प्रतिनिधियों द्वारा। तो पहले इसे क्या कहा जाता था? इंपीरियल क्रिकेट सम्मेलन के रूप में इसका नाम दिया गया था। बाद में 1965 में इसका नाम बदलकर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट सम्मेलन कर दिया गया। 1989 में इसका वर्तमान नाम है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद। देखिए वर्तमान में इसके चेयरमैन कौन है? तो ये हैं ग्रेग बार्कले, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, अगला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे हर साल कब मनाया जाता है? तो हर साल ये 14 दिसंबर को मनाया जाता है।
देखिए कौन मनाता है ये, तो ऊर्जा दक्षता ब्यूरो, जिसे हम बी डबल ई भी कहते हैं, हर साल ये राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाता है। तो देखिए इसका मेन मोटिव क्या है, तो ऊर्जा संसाधनों के संरक्षण की दिशा में प्रयासों को बढ़ाना, एनर्जी कंजर्वेशन करना, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, विद्युत मंत्रालय ने हाल ही में आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत 2021 में ऊर्जा संरक्षण सप्ताह मनाने की घोषणा की थी। देखिए फ्रेंड्स, 8 से 14 दिसंबर तक ये मनाया गया है। दोस्तों यहाँ पे ऊर्जा दक्षता ब्यूरो की बात आई है, तो आइए बी डबल ई के बारे में सभी इंपॉर्टेंट जानकारी को जान लेते हैं। तो देखिए ऊर्जा दक्षता ब्यूरो जो है ये केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय के ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 के तहत स्थापित की गई है। देखिए इसकी स्थापना कब हुई थी, तो 1 मार्च 2002 को इसकी स्थापना की गई थी। देखिए इसका मेन लक्ष्य क्या है, टारगेट क्या है, ऊर्जा दक्षता की सेवाओं को संस्थागत रूप देना। देखिए फ्रेंड्स, भारत के वर्तमान ऊर्जा मंत्री का क्या नाम है आपसे पूछा जा सकता है, तो इनका नाम है राजकुमार सिंह, याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए फ्रेंड्स, अगला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा, 8 दिसंबर 2021 को हेलीकॉप्टर दुर्घटना में घायल हुए किस सैन्य अधिकारी का हाल ही में निधन हो गया है, इनका क्या नाम है? तो देखिए फ्रेंड्स, इनका नाम है वरुण सिंह, जिनका हाल ही में निधन हुआ है। दोस्तों सीडीएस जनरल बिपिन रावत के साथ हेलीकॉप्टर हादसे में ये घायल हो गए थे और 15 दिसंबर 2021 को इनका निधन हो गया है। दोस्तों ये हादसा कहाँ पे हुआ था, तो तमिलनाडु के कुन्नूर में 8 दिसंबर 2021 को ये हादसा हुआ था। तो देखिए कौन सा हेलीकॉप्टर था जो क्रैश हुआ है, M I seventeen V five helicopter ये क्रैश हो गया था। देखिए फ्रेंड्स, वरुण सिंह को इसी साल शौर्य चक्र से भी सम्मानित किया गया था। दोस्तों यहाँ पे बात आई है M I seventeen V five helicopter की, तो आइए इसके कुछ फीचर्स के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए ये कहाँ पे बना हुआ है, तो फ्रेंड्स ये रूस में बना एक twin turbine engine multipurpose helicopter है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, इसे किस कंपनी ने बनाया है, तो इसको बनाया है कजान हेलीकॉप्टर ने बनाया है। देखिए ये जो है M I seventeen V five M I eight helicopter का अपग्रेडेड वर्जन है। देखिए फ्रेंड्स, इसका इस्तेमाल किस लिए किया जाता है, heavy lift, transportation, VVIP movement और रेस्क्यू मिशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखिए इसकी अधिकतम स्पीड कितनी है, तो 250 किलोमीटर प्रति घंटा और स्टैंडर्ड रेंज 580 किलोमीटर है। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको नॉलेज बूस्टर की ओर ले चल रहा हूं, जिसका आप बेसब्री से इंतजार करते हैं, और आज हम जानेंगे करंट अफेयर्स अक्टूबर महीने के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, भारत में रूसी फिल्म महोत्सव का ब्रांड एम्बेसडर किसको नियुक्त किया गया? तो देखिए इम्तियाज अली को नियुक्त किया गया। अगला क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, एडिडास ने किस बॉलीवुड अभिनेत्री को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो दीपिका पादुकोण को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है।
नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का बावनवां संस्करण किस स्टेट में आयोजित किया गया? तो देखिए इसका आयोजन गोवा में किया गया। नेक्स्ट है, कौन सा देश लगातार तीसरे साल भी फाइनेंशियल टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट से बाहर नहीं आ सका? तो देखिए यह देश है पाकिस्तान। नेक्स्ट है, वैश्विक पेंशन सूचकांक 2021 के तिरालीस देशों की लिस्ट में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो देखिए भारत का इसमें चालीसवां स्थान है। देखिए friends, next important current affair आपके सामने रहा। भारतीय खेल पत्रकार महासंघ ने प्रतिष्ठित sports journalist federation of India का पुरस्कार किसे देने की घोषणा की है? तो देखिए किसे देने की घोषणा की है? सुनील गावस्कर जी को घोषणा की है। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत के एकमात्र गोल्ड मेडलिस्ट भाला फेंक खिलाड़ी कौन है? नीरज चोपड़ा है। तो इन्हें एस जे एफ आई का साल का सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी चुना गया है। वहीं पे बात कर ले महिला श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ भारोत्तोलक मीराबाई चानू को साल की सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी चुना गया है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको नॉलेज बूस्टर की ओर ले चल रहा हूं और आज हम जानेंगे पॉलिटी के टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा आर्टिकल प्रेस की स्वतंत्रता की बात करता है? तो आर्टिकल 19 याद रखिएगा। भारतीय संसद किसके मिलने से बनती है? तो देखिए भारतीय संसद के तीन अंग होते हैं, पहला है लोकसभा, दूसरा है राज्यसभा, तीसरा राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, भारत एक कल्याणकारी राज्य है, ये कहाँ से हमें पता चलता है? तो देखिए नीति निर्देशक तत्वों से हमें पता चलता है, ये भाग चार में है। देखिए फ्रेंड्स, ये आर्टिकल नंबर 36 से लेके 51 तक बताए गए हैं भाग चार में। नेक्स्ट है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यकाल कितना होता है? तो देखिए छह साल का होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है, संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा या भारत का मांग पत्र भी कह सकते हैं, अधिकार पत्र भी कह सकते हैं? तो ये भाग तीन है जिसमें फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकारों का वर्णन है। नेक्स्ट है, शिक्षा का अधिकार किस उम्र के बच्चों के लिए बनाया गया है? तो देखिए शिक्षा का अधिकार 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए बनाया गया है। देखिए फ्रेंड्स, अगला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा। हाल ही में एशियाई विकास बैंक ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए आर्थिक वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो देखिए फ्रेंड्स, इन्होंने 9.7 परसेंट रहने का अनुमान लगाया है। देखिए फ्रेंड्स, एशियाई विकास बैंक ने तीन महीने में दूसरी बार चालू वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि दर के अनुमान को घटा दिया है और ये 9.7 परसेंट कर दिया है। देखिए एडीबी ने सितंबर महीने में अपनी रिपोर्ट में 2021-22 में आर्थिक वृद्धि दर 10 प्रतिशत रहने का अनुमान जताया था, अब ये घटा दिया है। दोस्तों एडीबी की बात यहाँ पे आई है तो आइए एडीबी के बारे में सभी इंपॉर्टेंट जानकारी को जान लेते हैं। तो एशियाई विकास बैंक जो है एक क्षेत्रीय रीजनल डेवलपमेंट बैंक है। इसकी स्थापना एग्जाम में कई बार पूछ ली जाती है। 19 दिसंबर उन्नीस को इसकी स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय फिलीपींस की राजधानी मनीला में है, ठीक है। इसमें वर्तमान में 68 मेंबर्स हैं। देखिए भारत जो है एडीबी का एक संस्थापक देश भी है, याद रखिएगा, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? एशिया में सोशल और इकोनॉमिकल डेवलपमेंट को बढ़ावा देना। चलिए फ्रेंड्स, अगले इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को बढ़ते हैं। चंदीप सिंह ने पैरा वर्ल्ड ताइक्वांडो चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीत लिया है? तो देखिए इन्होंने रजत पदक हासिल किया है। देखिए मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के हैं, याद रखिएगा। इन्होंने तुर्की के इस्तानबुल में आयोजित नौवीं पैरा वर्ल्ड ताइक्वांडो चैंपियनशिप में यह उपलब्धि हासिल कर ली है। देखिए पुरुषों के प्लस 80 किलोग्राम वेट कैटेगरी में इन्होंने रजत पदक जीता है। देखिए फ्रेंड्स, और ये पहली बार ऐसा हो रहा है भारत के इतिहास में कि पैरा वर्ल्ड ताइक्वांडो चैंपियनशिप में भारत को ये पहला पदक मिल रहा है। दोस्तों मैं आपको फिर से नॉलेज बूस्टर की ओर ले चल रहा हूँ और सेना युद्ध अभ्यास 2021 के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो देखिए सबसे पहले बात करेंगे सूर्य किरण। तो सूर्य किरण का पंद्रहवां संस्करण भारत और नेपाल के बीच में हुआ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है ऑसी इंडेक्स समुद्री युद्ध अभ्यास, नाम से पता चल रहा है ऑस लगा हुआ है तो यानी ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच में। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है इंद्र नेवी 2021 अभ्यास। तो ये किसके बीच में? इंद्र जब भी बात आए, देखिए आप इंद्र यहाँ पे देखिए तो आप गौर करिएगा यहाँ पे इंडिया है और रा लगा हुआ है तो रशिया, तो भारत और रूस के बीच में होता है, ठीक है। इंद्र 2021 अभ्यास ये भी भारत और रूस के बीच में। वज्र प्रहार 2021, तो देखिए भारत और अमेरिका के बीच में वज्र प्रहार 2021 अभ्यास हुआ है। देखिए डस्ट लीग, तो डस्ट लीग भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में होता है। चलिए फ्रेंड्स अगले इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की ओर बढ़ते हैं। फ्रांस की दिग्गज कंपनी, क्या नाम है इसका? शनेल। शनेल ने भारतीय मूल की किस महिला को अपना नया सीईओ नियुक्त किया है? इनका क्या नाम है? तो इनका नाम है लीना नायर। तो देखिए फ्रेंड्स ये फ्रांस की लग्जरी ग्रुप है शनेल, जो 14 दिसंबर 2021 को लंदन में अपना ग्लोबल चीफ एग्जीक्यूटिव को नियुक्त किया है। और किन्हें नियुक्त किया है? लीना नायर को इन्होंने नियुक्त किया है। देखिए शनेल क्या है? तो शनेल एक फैशन की बड़ी कंपनी है। दोस्तों इसके पहले मैं आपको बता दूं, लीना नायर जो है यूनिलीवर के साथ जुड़ी हुई थी। दोस्तों यहाँ पे सीईओ की बात आ रही है तो मैं आपको बताने वाला हूँ भारतीय मूल के सीईओ जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं माइक्रोसॉफ्ट। तो माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्या नडेला हैं, ठीक है। गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एडोब के सीईओ शांतनु नारायण जी हैं। देखिए फ्रेंड्स आईबीएम के सीईओ कौन है? तो इनका नाम है अरविंद कृष्णा जी।
वी एम वेयर, तो रघु रघुराम इसके सीईओ हैं। लास्ट में बात करेंगे ट्विटर, तो हाल ही में ट्विटर के नए सीईओ बनाए गए हैं, तो ये हैं पराग अग्रवाल जी। देखिए फ्रेंड्स, अगला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा। टाइम पत्रिका ने अमेरिका की किस जिम्नास्ट को सर्वश्रेष्ठ एथलीट पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया है, इनका क्या नाम है? तो देखिए इनका नाम है सिमोन बाइल्स। दोस्तों हाल ही में आपको बता दूं, मैंने कल ही आपको पढ़ाया था, टेस्ला और स्पेसएक्स के प्रमुख एलन मस्क को टाइम मैगजीन ने पर्सन ऑफ the year घोषित किया है। तो देखिए हाल ही में अमेरिका की मशहूर जिम्नास्ट सिमोन बाइल्स को टाइम्स पत्रिका ने सर्वश्रेष्ठ एथलीट चुना है। देखिए इन्होंने ओलंपिक में सात और वर्ल्ड चैंपियनशिप में 25 मेडल अपने नाम किया है। दोस्तों जो मैं आपको बता चुका था कल, टाइम पत्रिका एक साप्ताहिक पत्रिका है जिसकी स्थापना 1923 में हुई थी और ये अमेरिका की साप्ताहिक पत्रिका है। देखिए फ्रेंड्स, आज का आखिरी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा। किस देश ने 13 दिसंबर 2021 को पर्यावरण सुधार के सिलसिले में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में प्रस्तुत संकल्प के प्रस्ताव के खिलाफ मतदान किया है? तो देखिए कौन सा देश है, तो ये भारत देश है। देखिए फ्रेंड्स, ये क्यों खिलाफ मतदान किया गया है, आइए जानते हैं। तो देखिए इस प्रस्ताव में बदलते पर्यावरण को दुनिया में शांति और सुरक्षा के लिए खतरा बताया गया था। तो इस प्रस्ताव में क्या हुआ है, जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, विकासशील देश हैं, उनके हितों के खिलाफ बातें कही गई थी और भारत भी डेवलपिंग कंट्रीज में आता है, तो भारत ने इसके खिलाफ मतदान किया है। तो देखिए भारत ने यह भी कहा है कि ये जो प्रस्ताव है ग्लासगो शिखर सम्मेलन में सहमति के खिलाफ है। तो देखिए मैंने आपको बताया था कि कॉप 26 जो सम्मेलन है ये कहाँ पे हुआ है, ग्लासगो में, स्कॉटलैंड में हुआ है, हाल ही में 2021 में। कुछ ही देर बाद रूस ने इस प्रस्ताव पे वीटो को लगा दिया, जिससे ये निष्प्रभावी हो गया। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बात आई है, तो आइए सभी इंपॉर्टेंट जानकारी को जान लेते हैं। तो देखिए संयुक्त राष्ट्र जो है ये अन्य पांच अंगों में शामिल है, ठीक है। देखिए इसका मुख्यालय कहाँ पे है, तो इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। देखिए इसमें गठन में पंद्रह सदस्य होते हैं, पांच परमानेंट होते हैं और दस गैर स्थायी होते हैं। देखिए जो पांच परमानेंट होते हैं, मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूँ, कार में बॉयफ्रेंड, आप ऐसे याद रखिएगा, कार में बॉयफ्रेंड, तो चाइना, अमेरिका, रशिया, ब्रिटेन और फ्रांस, ये जो पांच जो आप देश देख रहे हैं तो ये स्थायी देश हैं, ये परमानेंट देश हैं। देखिए यहाँ पे मैं आपको बता दूं, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चीन, मैंने आपको एक शॉर्ट ट्रिक बता दी है जिससे आप इसे याद रख पाएंगे। दस गैर स्थायी सदस्य हैं, इन्हें महासभा जो है दो वर्ष के कार्यकाल के लिए चुना जाता है। वर्तमान में भारत गैर स्थायी सदस्य है। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। तो पहला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किया गया? Question number two, David Warner किस देश के क्रिकेट खिलाड़ी हैं? क्वेश्चन नंबर थ्री, आईसीसी के वर्तमान चेयरमैन का क्या नाम है?
क्वेश्चन नंबर फोर, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? लास्ट है, सिमोन बाइल्स किस देश की जिम्नास्ट है? इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देने हैं, जैसे आप देते आ रहे हैं, और इस हैबिट को बना के रखिएगा ताकि आपका कंसंट्रेशन और मेमोरी पावर धीरे धीरे बढ़ता रहे पूरे सेशन में। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको 15 दिसंबर के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन कराने वाला हूँ। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है, ग्लोबल हेल्थ सिक्योरिटी इंडेक्स 2021 में भारत की कौन सी रैंक है? तो भारत की इसमें सिक्सटी सिक्स्थ रैंक है। किस शहर ने हाल ही में अपनी नई जीरो कोविड पॉलिसी को लागू किया है? तो यह है हांगकांग। अगला है, एशियाई रोइंग चैंपियनशिप में भारत ने हाल ही में कुल कितने पदक को जीता है? तो सात पदक इन्होंने जीते हैं। अबू धाबी जीपी 2021 में अपना पहला एफ वन ड्राइवर्स चैंपियनशिप खिताब किसने जीता है? तो इनका नाम है मैक्स वेरस्टेपेन। नेक्स्ट है, watershed how we destroyed India's water and how we can save it, इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो मृदुला रमेश जी ने लिखा है। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने उच्च जातियों के लिए समान श्रेणी आयोग, सामान्य वर्ग आयोग की स्थापना की है? तो देखिए, हिमाचल प्रदेश ने स्थापना की है। किसने उड़ीसा तट से दूर अब्दुल कलाम द्वीप से supersonic missile assisted torpedo SMAT को लॉन्च किया है? तो देखिए, ये है डीआरडीओ। ठीक है, नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने केन और बेतवा नदी को जोड़ने की परियोजना को मंजूरी दी है। इस परियोजना में कितने करोड़ रुपए खर्च हुए हैं? तो ये है चौवालीस हज़ार छः सौ पाँच करोड़ रुपए इसमें खर्च हुए हैं। तो दोस्तों, ये थे 15 दिसंबर के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन। हमने 16 दिसंबर के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को भी पढ़ लिया है। ऐसे ही आप पढ़ते रहिए, निरंतरता ही सफलता का मार्ग होती है। दोस्तों, यदि आप पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि आपको डेली नोटिफिकेशन मिलती जाए। फॉलो कीजिए क्रेजी जीके ट्रिक को डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, धन्यवाद।